दोस्तों, IPL 2025 के लिए मुंबई इंडियन्स यानी की MI ने किया नया कप्तान घोशित जी हाँ दोस्तों, अब हार्दिक पांडिया नहीं बलकि यह खुंखार खिलाडी करता दिखेगा MI की कप्तानी आखिरकार दोस्तों, आप भी जानना चाहते हैं कौन है वह खुंखार खिलाडी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूले दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता ही है इस साल IPL 2025 के सीजन के लिए महा आउक्शन होने वाला है जिसमें सभी टीम अपने टीम में कई बड़े और अहम खिलाडियों को शामिल करना चाहेंगी तो वही दोस्तों इन में से कई टीमों की नजर एक बड़िया कप्तान पर भी होने वाली है जिसमें एक टीम है MI यानि की मुंबई इंडियन्स दोस्तों पिछले साल मुंबई इंडियन्स की कप्तानी हार्दिक पांडिया ने करी थी जिनकी कप्तानी में मुंबई इंडियन्स ने बहुत खराब प्रदर्शन किया था और अपना सफर दसवे स्थान पर खत्म किया था इसी को मदेंजर रखते हुए दोस्तों मुंबई इंडियन्स ने अपना नया कप्तान ढूंड लिया है जी हाँ दोस्तों हम बात कर रहे हैं रशब पंथ की रशब पंथ आईपील में दिल्ली की तरफ से खेलते हैं दोस्तों रशब पंथ दिल्ली की कप्तानी भी कर चुके हैं रशब पंथ दिल्ली टीम के खूंखार विस्पोटक बल्लेबाज है दोस्तों रशब पंथ ने आईपील में बतौर बल्लेबाज बहतरीन खेल दिखाया है और इसके अलावा दोस्तों रशब पंत का विकेट कीपर के तौर पर भी IPL में प्रदर्शन बेहद ही शांदार रहा है दोस्तों मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो रशब पंत आगामी सत्र से पहले हार्दिक पांडिया की जगह MI के नए कप्तान बन सकते हैं अगर दोस्तों ऐसा होता है तो अरश्ब पंत अकेले दम पर ही जीता देगा मुंबई टीम को IPL 2025 का खिताब